Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं होंडा। आपने अक्सर नाम सुना होगा हीरो होंडा का, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं होंडा की इस कंपनी का और इसके प्रोडक्ट्स का। Smart Money के फ्लो को समझेंगे, Long Term Investment की अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, ग्रोथ स्टॉक है या नहीं है, उन सारी चीजों पे फोकस करेंगे इस छोटे से वीडियो में। और सीधे आपको लेके चलते हैं स्टॉक के फाइनेंशियल की तरफ। देखिए रेवेन्यू का ग्रोथ अमेजिंग, आप कहोगे ग्रोथ वाली कंपनी है। प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ही बढ़िया, आप कहोगे प्रॉफिट भी दिख रहा है और पिछले 12 महीनों में दमदार प्रॉफिट दिखाया और ऑल टाइम हाई का प्रॉफिट आप देख सकते हो पिछले 12 महीनों में कंपनी ने दिखाया है। अमेजिंग। होंडा की ये कंपनी को अगर आप देखोगे तो 19 के पी पे ट्रेड कर रही है और 1400 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन और डेट ना के बराबर। Honda India power products company का नाम है, फिर से रिपीट करूंगा नाम, होंडा इंडिया पावर प्रोडक्ट्स। अब होंडा इंडिया जैसे कि वाटर पंप्स आप देखोगे, engines, lawn mowers, brush cutters, tillers, इन सब का काम ये करता है। जैसे कि आप देख रहे हो कि धीरे धीरे जो है इंडिया के अंदर भी छोटी छोटी जगह पे भी यहाँ पे टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है। ये पावर टिलर्स, ब्रश कटर्स यानी कि झाड़ियां काटने की ये मशीन जो होती है, ब्रश कटर, लॉन मोवर्स आप देखोगे, और होंडा के जनरेटर्स जैसे कि आपने पहले भी देखा था, जनसेट जो आते हैं, वाटर पंप्स, ये सारी चीजों में ये इसके प्रोडक्ट्स हैं। अब आपको प्राइस एक्शन की तरफ लेके चलता हूं जिससे आप और क्लियरली समझोगे। जैसे कि ये स्टॉक हमेशा देखिए आप क्यों फोकस में आता है कोई भी स्टॉक, ये स्टॉक आज फोकस में नहीं आया था, ये इस कंसोलिडेशन के टाइम से हमारी नजरों में है। ये मंथली की करेक्शन जब से चल रही है ये हमारी नजरों में, यानी कि 2021 के मिड से ये जिस Smart Money के टावर्स हमें देखने को मिले थे तब से ये हमारी फोकस में है, नजरों में है। और आप देखोगे एक बड़ी कैंडल बनती है लाल वाली और जिसका वॉल्यूम बहुत ही कम होता है, तो इसने यहाँ पे इस स्टॉक पे हमारी नजर और मजबूत कर दी। ये 1400 की रेंज में जरूर ट्रेड कर रहा है, लेकिन अभी मैं कहूंगा इसकी पूरी ओवरऑल जो रेंज है वो 1100 से 1400 की ये रेंज अभी जो बनती हुई चल रही है, जो करेक्शन चल रही है। लेकिन पिछले महीने के इस वॉल्यूम ने हमें और इसकी तरफ अट्रैक्ट किया और फिलहाल इनिशियल एरिया जो है हमारा 1400 से 1700 की रेंज बन रही है कि ये वाला एरिया, ये टारगेट जो है इजीली हिट कर सकता है, जो कि अपने आप में 300 रुपए की तेजी देखने को मिल रही है। लेकिन ऑल टाइम हाई को पार करना है तो फिर हम एक्सपेक्ट करेंगे यहाँ पे एक छोटी करेक्शन आए या कंसोलिडेशन इस एरिया में हो, वो हमारी एक्सपेक्टेशन रहेगी। लेकिन आप उससे पहले खुद ही यहाँ पे देख सकते हो, इस पर्टिकुलर प्राइस सेक्शन के देख सकते हो कि कैसे ये सिचुएशन, अभी मैंने यहाँ पे लॉग चार्ट रिमूव करके लीनियर स्केलिंग आपके सामने लगा रखी है, देख रहे हो इस पार्ट को, ये करेक्शन। अब ये अगला एरिया हमारे पास कौन सा है, ये एरिया देखिए, ये जोन, ये लिक्विडिटी एरिया। तो आप प्राइस एक्शन को समझ रहे होंगे और समझ रहे होंगे क्यों ये स्टॉक फोकस में है। ये मंथली का चार्ट है तो इसीलिए Long Term Investment की बात यहाँ पे हो रही है। आप एमएसीडी को देख लीजिए, आप आरएसआई को देख लीजिए, यही नहीं हम वीकली चार्ट पे आपको देख लीजिए कि किस तरीके की सिचुएशन इस वीक में बनती हुई नजर आ रही है और इवन डेली चार्ट पे भी आप फोकस कर सकते हो। तो ये हमने होंडा पावर को देखा और वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को यहीं पे, और आप खुद अपने एंड पे इसको एनालाइज कीजिए, प्राइस एक्शन की सीरीज को आप ज्वाइन कीजिए, उसके थ्रू आपको और डिटेल में लर्निंग मिलेगी और प्रैक्टिस करते रहिए। रिस्क को मैनेज हमेशा करना है, risk management is the key in stock market. And thank you, thank you for watching the video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।